दिल्ली में सीम भूपेश बगेल ने हल्ला बोलते हुए कहा कि हम किसानों का कर्ज माफ करते हैं तो उसे रेवडी बताया जाता है और उनकी उद्योग पत्यों की कर्ज माफी रबडी है सीम भूपेश बगेल अपने छे मंत्रियों के साथ रेली में शामिल हुए वही स्वास्त मंत्री टीय सिंग देव सहित छे मंत्री इस प्रदर्शन में शामिल नहीं हुए हैं कॉंग्रिस की हला बोल रैली में पूरे 36 गड़ के 4000 से जादा नेता कारे करता दिल्ली पहुँचे थे मध्यप्रदेश में बाल आश्रे और बाल संप्रेशन ग्रहों में रहने वाले बच्चों के खाने में अंडा और चिकन देने के आदेश के बाद दो विभाग आमने सामने आ गए हैं महिल्या एवं विकास विभाग ने बच्चों के लिए खाने का मेन्यूस जारी करते हुए 25 अगस्त को इसका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया था इस पर ग्री मंत्री डॉक्टर नरुतम मिश्रा ने नराजगी जताते हुए कहा के मध्यप्रदेश में अंडे का फंडा नहीं चलेगा इसे किसी भी हालात में नहीं चलने दिया जाएगा ग्री मंत्री के बयान के बाद दोनोवी भागों के अफसर पसोपेश में पड़ गए हैं फिलाल इस मामले के गर्माने पर दोनोवी भागों के अफसरों ने चुप्पी सादली है ग्वालियर में खपत से ज्यादा बिजली का विलाने का आरोप लगाते हुए एक शक्स ने मीटर रीडर के साथ मारपीट कर दी मीटर रीडर के साथ मारपीट का वीडियो अब सोशल मीडिया पर वैरल हो रहा है गटना का विरोध करते हुए मध्यप्रदेश ठेका कर्मचारी संग बिजली मुख्याले रोश्णी घर पर धरने पर बैट गए हैं धरने पर बैटे कर्मचारियों ने जिला प्रशासन और बिजली विभाके अधिकारियों से आरोपी उपभोकता की जल्द गिरफतारी करने की मांग कर रहे हैं कर्मचारी संग ने सीम उर्जा मंत्री से प्रोटेक्शन एक्ट लागू करने की मांग की है बीते रोज जिवाजी गंज के सिकरवार मोहले में मीटर रीडर ब्रिज मोहन धाकर से हुई थी मारपीट पुलिस ने मीटर रीडर की शिकायत पर अरोपी के खिलाफ मामला दर्ज कर हिरासत में ले लिया है चाकुबाजूी में करणी सेना के नगर मंत्री की मौत के मामले में करणी सेना ने शव को बीच सड़क पर रखकर उग्र प्रदर्शन किया कर्णी सेना के नगर मंत्री की मौत के बाद गुसाए कर्णी सेना के पदाधिकारियों ने थाने के सामने शव रख कर प्रदाशन किया कर्णी सेना अपने नगर मंत्री के हत्यारों के खिलाफ सक्त कारवाई करने की मांग कर रही है पुलिस अधिकारियों के मुताबिक हत्यकांड के आठ घंटे के अंदर तीनों आरोपियों को गिरफतार कर लिया गया है जबकि करणी से ना आरोपियों के मकान को बुल्डोजर से ध्वस्त करने की मांग पर अड़ गई है खरगोन में पंजाब पुलिस ने गैंक्स्टर्स को अवैध हत्यार सप्लाई करने वाले तीन आरोपियों को हिरासत में ले लिया है तीन आरोपियों से 63 अवैध पिस्टल जब्द किये गए है पंजाब पुलिस ने खरगोन के सिगनूर एवं रेटुआ कस्बे में बड़ी कारवाई की है और बड़ी कारवाई करते हुए दो आरोपियों को धर्दोबोचा है पंजाब पुलिस के मताबिक पंजाब के अमरित सर में 10 अगस्त को अवैध पिस्टल के साथ दो आरोपी पकड़े गए थे गिरफतार किये गए आरोपियों ने खरगोन से अवैध पिस्टल खरीदना कबूल किया था उसी को लेकर 10 अदस्य पंजाब पुलिस ने MP के खरगोन एवं बुरहनपुर में कारवाई की पंजाब पुलिस खरगोन के दो आरोपी सोनु सिंग कैलाश एवं बुरहनपुर से भूरे लाल को पकड़ा सोनु से आठ पिस्टल और कैलाश एटीस और भूरेलाल से पच्चिस पिस्टल पकड़े हैं चतरपुर जिले के राजनगर तहसील के शासी के माधिमिक शाला बिरौना के टीचर राम गोपाल का हाल ही में दूसरे स्कूल में ट्रांसफर कर दिया गया है बिरौना में टीचर पिछले 13 सालों से पदस्त थे सरकारी स्कूल के बच्चों को जब ये पता चला तो वो फूट फूट कर रोने लगे नन्हे बच्चे उने रोक रहे थे लेकिन ट्रांसफर के फैसले के बाद उन्हें जाना पड़ा जब उनकी विदाई हो रही थी तो मासूम बच्चे अपने टीचर से लिपट कर फूट फूट कर रोने लगे बच्चों को रोता देख टीचर भी भावुक हो गए धर्चिले में नहीं थम रहा लहसुन किसानों का विरोध प्रदर्शन अपनी उपज को भाव ना मिलने और सोयाबीन फसल में लगी विमारी से पीडित किसानों ने आज बदनावर मार्ग पर लहसुन को सड़क पर फैला का राग लगा दी इस दोरान किसानों ने हाईवे पर चक्का जाम करते हुए प्रदर्शन किया जिसके चलते पूरे हाईवे पर वाहनों की लंबी कतारे लग गई गौर तलब है कि पिछले कई दिनों से मालवा के लहसुन उत्पादक किसान लहसुन की लागत मूले नहीं मिलने पर राजस सरकार से नाराज है किसानों ने सरकार को चेतावनी देते हुए कहा कि अगर 8 सितंबर तक उनकी मांगे सरकार ने नहीं मानी तो किसान सड़क पर उतर कर उग्र प्रदर्शन करेंगे दंतेवाडा जिले में मौझूद बेला डीला अपने आप में हजारों रहसे समेटे हुए है जिस पर आज भी रिसार्च चल रही है टीवी नाइन डिजिटल की टीम ने बीते दिनों ट्रीफरंड का एक बगीचा और उसके पास मौझूद एक ज़णने को दर्शकों के सामने लाने का प्रयास किया है का बीत सड़क पर मारपीट करने वाले आरोपियों के घरू पर चला शिवराद सिंग चुहान का बुलडोजर एक दिन पहले बीच सड़क पर एक दरजन से अधिक आरोपियों ने मिलकर बीच सड़क पर हवलदार के साथ माल पीच की थी मुरैना पुलिस ने सभी आरोपियों को हिरासत में लेने के बाद उनके घरों पर बुल्डोजर चला कर धुस्त कर दिया है इस दोरान पूरे इलाके में भारी पुलिस बलक भी तैनाज कर दिया गया है गौर तलब है के सभी आरोपियों मुरैना के बाग चिनी इलाके के घुर्रा गाउं के रहने वाले थे